Brought to you by Agilus Diagnostics.
Health test की बात आती है तो मैं भरोसा करता हूं India largest diagnostics company Agilus Diagnostics. खुद को टेस्ट करते रहो।
नमस्कार दोस्तों, आप crime Tak देख रहे हैं। बात करते हैं विनोद तावड़े की, BJP के राष्ट्रीय महासचिव, जिन पर गंभीर आरोप लगा है। एक होटल से मिले हैं 9 लाख रुपए, एक डायरी मिली है और उसमें काफी कुछ लिखा है। क्या लिखा है? ये पैसा क्या जो आरोप लगा रही है दूसरी पार्टी यानी विपक्षी पार्टी, जिसको बीवी बीवीए विकास अघाड़ी, वो ही आरोप लगा रही है कि 5 करोड़ रुपए थे जो बांटने के लिए आए थे विनोद तावड़े।
बीवीए बहुजन विकास आघाड़ी,
साथ साथ इस मामले में 9 लाख रुपए किसके हैं आखिर, और क्या 5 करोड़ थे या नहीं थे? एक बैग भी वहां से मिला है जिसमें से कुछ पैसे निकालते हुए नजर आ रहे हैं।
बिल्कुल
प्रवेश, पूरी खबर क्या है?
चिराग जी सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे। देखिए, विनोद तावड़े जो कि विका महा ये महासचिव हैं BJP के, तो वो आ, अपने कार्यकर्ताओं से मिलने के लिए ऑल ओवर इंडिया ट्रैवल कर रहे थे, ये उनका पक्ष है, ये कह रहे थे। इसी इसी कड़ी में वो गए थे वसई। वसई में के जो वसई के जो वहाँ के जो अभी प्रेजेंट विधायक विधायक है राजन नाइक, और वहाँ अपोजिट अपोजिट में जो Nalasopara एरिया है वो बीवीए पार्टी, उसके हैं हितेंद्र ठाकुर, उनका लड़का है सतीश ठाकुर।
हम्म,
तो ये ये अपने जो BJP कैंडिडेट है राजन नाइक, इनको मिलने जाते हैं होटल में। वो होटल का नाम है ली वेदांता ली, और वहाँ जाते हैं, उस होटल में रुकते हैं, मिलने के लिए मीटिंग करते हैं।
हम्म,
तब तक जो सतीश ठाकुर है बीवीए के जो बहुजन बहुजन विकास आघाड़ी के जो कैंडिडेट हैं, वो कहते हैं कि हमें टिपिंग मिलती है, हमें एक BJP वाला ही टिपिंग देता है कि पाँच करोड़ रुपया लाया है विनोद तावड़े बांटने के लिए।
हम्म, हम्म,
हम होटल पहुंच जाते हैं, हम होटल पहुंच के रेड करते हैं, वीडियो बनाते हैं, तो हमें एक बैग मिलता है, बैग में लिफाफे होते हैं, लिफाफे में पैसे थे, जिसका वीडियो भी वायरल है।
हम्म, हम्म,
अब चिराग जी, क्या वो नौ लाख रुपए थे? नहीं, नौ लाख रुपए वो नहीं थे। नौ लाख रुपए किसी कमरे से बरामद हुआ है। कमरा किसके नाम से रजिस्टर्ड है, क्या है? अब इसमें ना तीन एफ आई आर हुए, हम आगे डिस्कस करेंगे। अब इन्होंने ये ये पहुंच जाते हैं, जो हितेन ठाकुर है, सॉरी हितेन ठाकुर का लड़का सतीश ठाकुर पहुंच जाता है। हितेन ठाकुर बहुत अपना रसूख रखते हैं वसई विरार में, जो मुंबई से बहुत दूर है ये इलाका, पचास साठ किलोमीटर बाद है, वहाँ बड़ा रसूख रखते हैं। ये वहाँ के पावरफुल लीडर हैं। ये BJP के साथ इनका गठबंधन नहीं है, इनकी खुद की पार्टी है बहुजन विकास आघाड़ी, उसी से ये इलेक्शन लड़ते हैं। तो इनका बेटा पहुंचता है होटल और रंगे हाथों पकड़ता है। ऐसा इसका आरोप है कि हमने रंगे हाथों पकड़ा और उनके लोग जो है वीडियो बनाते हैं, अपने कार्यकर्ताओं के साथ पहुंच जाते हैं। ये जो होटल भी है ये भी हितेन ठाकुर के किसी पहचान वाले का है। तो इनका आरोप है कि अंदर का सीसीटीवी बंद कर दिया गया था, हम गए तो हमने सीसीटीवी चालू करवाया है, मतलब मीटिंग करने से पहले, और चार दिन पहले से होटल रूम बुक से। अभी आपको देखना पड़ेगा, कल ही सुबह वोटिंग है और आज आचार संहिता लग गई है। अगर आप कैश भी कैरी करते हो तो कैश को भी लेकर रूल्स है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का रूल है कि पचास हज़ार से ज़्यादा आप कैश कैरी नहीं कर सकते। कैरी कर सकते तो उसका विवरण देना पड़ेगा, आपको बताना पड़ेगा आप किस कंपनी किस काम के लिए वो कैश लेके जा रहे हो। दस लाख से ज़्यादा अगर कैश होगा तो उसको इनकम इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को सौंप दिया जाता है, वो इन्वेस्टिगेट करेगी, नहीं तो पैसा सीज करते हो। आप बताओगे, आप रीज़न दिखाओगे।
मुझे बताइए, होटल के अंदर से किस कमरे से कितने पैसे मिले?
ये बात पुलिस ना बता रही है ना पुलिस क्लियर कर रही है। पुलिस ने ये बताया है हमने तीन एफआईआर की है, लेकिन किस पे की है ये भी क्लैरिटी नहीं दे रही। दो एफआईआर है जिसमें एक एफआईआर है कि खुद की कॉन्स्टिट्यूएंसी दूसरे दूसरे की कॉन्स्टिट्यूएंसी में जाके आप मीटिंग कर रहे हो, ये सब कर रहे हो, वो एक केस क्या है। आचार संहिता में आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हो जो कि अलाउड नहीं है, वो भी केस इसमें दर्ज किया। तो इसमें दोनों का नाम आएगा, क्यों बताओ? इसमें हितेन ठाकुर और विनोद तावड़े ये सब बैठ के साथ में एक मिक्स प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया इन्होंने, साथ बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किया। तीसरी एफआईआर है जो पैसे मिले हैं उसको लेकर, लेकिन ये कहीं मेंशन नहीं है कि ये एफआईआर विनोद तावड़े के खिलाफ है, ये एफआईआर किसके खिलाफ है। वो पैसे मिले हैं उसका इन्वेस्टिगेशन होगा, जिसके ये पैसे होंगे उसके खिलाफ ये केस बनेगा। अभी सिर्फ जो मनी मिला है उसके ऊपर हुआ है। और मैं बताऊं नौ लाख, मैं वो अमाउंट बताता हूँ चिराग जी, नौ lakh ninety nine thousand five hundred rupees जो मिला है वो उनके पास से मिला है। आप देखो अगर दस लाख के ऊपर होता तो इसका अलग से इन्वेस्टिगेशन होता, वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास चला जाता है। वहीं विनोद तावड़े का कहना है तुम ईडी से करा लो, किसी से भी जांच करा लो, मैं तो चालीस साल से पॉलिटिक्स में हूँ, मैं आ, मैं ऐसा क्यों करूंगा, मैं क्यों खुद छोटा अमाउंट बांटना होगा, मैं ऐसा क्यों करूंगा। वहीं संजय राउत जो इनके अपोजिट में है, Shiv Sena उत्तर Shiv Sena जो यूबीटी है उद्धव ठाकरे की, वो बोलते हैं विनोद तावड़े इतने सजे हुए, मतलब इतने सुलझे हुए नेता है, इतने बड़े नेता है, उनको BJP वाले ही फंसा रहे हैं, वो तो वो BJP वाले को ही बोल रहे हैं। और खुद हितेन ठाकुर जो बीबीए के हैं वो बोल रहे हैं कि आ, हमें BJP वाले ने ही टिप दिया। वैसे देखा जाए चिराग जी, विनोद तावड़े बड़ा चेहरा है महाराष्ट्र पॉलिटिक्स में और सेंटर में अच्छा काम कर रहे हैं। उनको आ, बिहार का आ, वो बनाया गया था इलेक्शन के टाइम पे, लोकसभा इलेक्शन का प्रभारी बनाया गया था और उनको बड़े बड़े पद दिए गए। सोचिए महासचिव है, तो कहीं ना कहीं विनोद तावड़े का बहुत ज़्यादा कद बढ़ रहा था। और यही बात सब कह रहे हैं कि विनोद तावड़े को
नहीं, ये पॉलिटिकल बात हो गई। मुझे ये बताइए, ये जो संगीन आरोप लगा है जिसमें पांच करोड़ का आरोप है, पहले तो जो
हाँ नहीं पाँच करोड़ का आरोप लगा है, पाँच करोड़ का कोई कोई इलेक्शन कमीशन की तरफ से ना ये डिनाई है, ये बात इलेक्शन कमीशन बोल नहीं रही ना पुलिस बोल रही।
ठीक है, दूसरा इसमें ठीक है,
नौ लाख रुपए मिले, ये नौ लाख रुपए अब पुलिस को इन्वेस्टिगेशन ये होटल से मिला है, लेकिन ये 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 ना पुलिस बता रही है ना इलेक्शन कमीशन बता रहा है, और ना ये बता रही कि एफआईआर किसके खिलाफ हुई।
ये किसका है नौ लाख रुपए? ये कहां से मिला है, किस कमरे से मिला है?
ये एफआईआर आपको समझना पड़ेगा, ये एफआईआर हुई है कि बस नौ लाख रुपए मिले हैं उस पर एफआईआर हुई है। ये किसका है, किसके नाम पे है, क्या है, वो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है जो इलेक्शन कमीशन और पुलिस बोल रही है कि इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं, हम सीसीटीवी खंगाल रहे हैं, चीज़ें देख रहे हैं किसके नाम पे वो होटल बुक था, किसके नाम पे वो रूम्स बुक थे, किसके कमरे से वो पैसे मिले हैं वो।
कुछ पैसे जो हमें दिख रहे हैं चिराग जी हाथ में कैश लेके, तो वो पैसे वो लिफाफे में से दिख रहा है। बैग एक है विनोद तावड़े के पास में, एक बैग है ब्लैक कलर का, वो बैग में ये जो वीडियो बनाए हैं जो इनके लोग बनाए बीवीए बहुजन विकास अघाड़ी वाले, तो उनके वो पैसे निकाल रहे हैं और दिखा रहे हैं कि देखो लिफाफे में पैसे हैं।
एक डायरी भी मिली है, डायरी भी हम देख रहे हैं।
एक डायरी में मिली और लोगों का नाम लिखा है उसमें। ये सतीश ठाकुर वो डायरी खोल के मीडिया को दिखाते हैं। सतीश ठाकुर Nalasopara से कैंडिडेट हैं, वसई विरार में Nalasopara से कैंडिडेट हैं।
हम्म, हम्म,
वो दिखा रहे हैं कि देखिए इसमें इतने लोगों का नाम है, हिसाब किताब इन लोगों को पैसा दिया गया है, लेकिन आगे ऐसा कुछ लिखा नहीं है कि इसको इतना रुपया दिया गया, बस लोगों के नाम लिखे गए हैं।
हम्म,
तो अब वो, वो कहा जा रहा है कि वो विनोद तावड़े की डायरी है।
हम्म,
विनोद तावड़े का कहना है कि नहीं, मैं तो अपने लोगों को सिर्फ बताने आया था आचार संहिता के बाद पे, पेटी कैसे लॉक होती है वो आपको देखना है, आपको क्या, कितने का टाइम रहता है, बारह नियम बताने हैं, जो चुनाव आयोग के बारह नियम हैं वो मुझे अपने कैंडिडेट्स को बताने थे, तो मैं उस लिए वहाँ आया था, अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहा था, उन्हें बता रहा था कि आगे क्या होता है जब ये जो लॉकिंग पीरियड होता है, मतलब जिस, जिसमें ये ई वी एम मशीन्स रखी जाती हैं उस टाइम पे क्या होता है, कैसे निगरानी होती है, आपको कैसे वॉच करना है कि कुछ छेड़छाड़ ना हो, इलेक्शन कमीशन से कैसे आपको वो करना है, कोऑर्डिनेशन रहना है, मतलब इन सब चीज़ की मैं जानकारी देने आया था कि आगे क्या होना चाहिए, आचार संहिता के बाद क्या-क्या नियम होते वो बताने आया था।
हम्म, हम्म, हम्म,
फिर उन लोग एक मिक्स प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करते हैं जिसमें वो अपना आरोप लगाते हैं। वहीं ही वहीं जो हितेन ठाकुर का है आंसर, वो उन्होंने कहते हैं कि मुझे खुद BJP वाले नेताओं नेताओं ने बताया कि पाँच करोड़ लेके आ रहा है।
ठीक है, कांग्रेस का इस पर क्या कहना है? BJP के राष्ट्रीय महासचिव तावड़े महाराष्ट्र के एक होटल में पैसे बांटते हुए पकड़े गए हैं। विनोद तावड़े गैंग बैग में भरकर पैसे लेकर गए थे और वहां पर लोगों को बुला बुलाकर पैसे बांट रहे थे। ये खबर जब जनता को पता चली तो हंगामा हो गया। पैसे के साथ विनोद तावड़े के कई वीडियो, ये इस तरह की बातें कही जा रही हैं और कई सारे वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर वायरल है जिसमें विनोद तावड़े बैठे हुए हैं, वो इनकार कर रहे हैं, पैसे लहराए जा रहे हैं, पुलिस जो है वो स्थिति को कंट्रोल करने में लगी हुई है और कहीं ना कहीं वहाँ पर ये पूरा हंगामा मचा है।
बिल्कुल
लोग अपने मोबाइल से वीडियो बना रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये देखिए क्या हो रहा है। सोशल मीडिया पर वीडियो जो वायरल है जिसमें देखा गया है कि विपक्षी पार्टी बहुजन विकास अघाड़ी के कार्यकर्ताओं ने एक होटल के कमरे के बाहर घेर लिया है और विवांता होटल है उसको सील भी कर दिया गया है। विवांता होटल है, मैं आपको क्लियर कर दूं।
बिल्कुल, विवांता होटल, ली ली विवांता होटल है हाँ। चिराग जी, ली विवांता होटल है ये। ये जो वसई विरार है, वसई विरार इलाका, ये मुंबई से दूर है। विनोद तावड़े वैसे देखा जाए तो मुंबई से ही बिलोंग करते हैं, वो मुंबई में रहते हैं, लेकिन मुंबई का बहुत आउटर है, ये मुंबई में आता भी नहीं वसई विरार इलाका, मुंबई का आउटर है, ये पालघर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। और वहाँ के दो नेता बड़े नामी नेता हैं, हितेंद्र ठाकुर और उनका बेटा है सतीश ठाकुर। इन्हीं की पार्टी है बहुजन विकास अघाड़ी।
ये जिससे मिलने गए थे विनोद तावड़े, उसका नाम है राजन नाइक, वो BJP का लीडर है, वो भी पावरफुल लीडर है। तो राजन नाइक से मिलने उस होटल में गए थे, राजन नाइक भी उस टाइम पे उस होटल में प्रेजेंट थे। और ये इनको, इनकी अपने कार्यकर्ताओं के साथ सतीश ठाकुर पहुंच जाता है, हितेन ठाकुर का लड़का जो खुद Nalasopara से खड़ा है इलेक्शन में, ये अचानक में पहुंच जाता है और अपने साथ सौ डेढ़ सौ की भीड़ होती है, वो लोग वीडियो बनाना शुरू कर देते हैं, वो लोग पुलिस को कॉल करते हैं और पुलिस वहाँ तुरंत पहुँच जाती है। बहुत पहले से जो उनकी सिक्योरिटी में रहती है वो तो रहती है और पुलिस पहुँच जाती है। और फिर वो जो कैश मिला होता है, फिर कैश के बोलते हैं ये ये जगह आप तलाशी लो, यहाँ यहाँ कैश रखे हैं, तो तलाशी लेती है तो वहाँ से कैश मिलता है। वो कैश किसका है, वो रूम किसका था, वो रूम किसके नाम पे बुक था, उसके बाद ही पुलिस इन्वेस्टिगेट करेगी, इलेक्शन कमीशन इन्वेस्टिगेट करेगी, फिर जाके चीज़ें साफ होंगी।
जो आरोप लग रहे हैं भी आपको बता दूं, विनोद तावड़े आए थे पाँच करोड़ रुपए लेकर, दो डायरियां मिली है, कुछ इंफॉर्मेशन है, आ, ये मनी को डिस्ट्रीब्यूट करना था।
चिराग जी
ये ठाकुर जो नेता हैं वो कह रहे हैं कि कोई इस बात का सेंस नहीं है कि कोई पॉलिटिकल लीडर कॉन्स्टिट्यूंसी में अड़तालीस घंटे पहले वोटिंग से आए और इस तरह की हल्की, ये तो सिंपल रूल है। तो कुल मिलाकर ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो अब एक तरह से विवाद उसने पैदा कर दिया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि क्या ऐसा हुआ, जो पैसा मिला है क्या ये पैसा विनोद तावड़े से जुड़ा है, वो बांट रहे थे, बैग मिला है, ये पैसा किसका है? नौ लाख रुपए, पाँच करोड़ का जो allegation है, कहाँ है पाँच करोड़ रुपए? ऐसी तमाम चीज़ें जो जांच के बाद साफ होगी।
बिल्कुल बिल्कुल चिराग जी।
लेकिन क्या ईमानदारी से इस मामले की जांच होगी?
हम्म, अब देखिए यही सवाल उठा रहा है विपक्ष, विपक्ष तो बार बार कह रहा है कि क्या ईमानदारी से मामले की जांच होगी, क्योंकि एफआईआर जो वो कह रहे हैं, बहुत सारे लीडर्स कह रहे हैं कि एफआईआर तो होनी चाहिए थी, एफआईआर नहीं हुई है ढंग से, जिनका नाम आना चाहिए उनका नाम नहीं आया है, आपने कितनी एफआईआर की है वो बारे में आप जानकारी नहीं दे रहे हो, आप लोगों को गुमराह कर रहे हो, आप इन्फॉर्मेशन भी नहीं दे रहे हो, क्योंकि कल सुबह वोटिंग है चिराग जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, और ये आज साढ़े ग्यारह बजे इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में आए विनोद तावड़े, तो कल सुबह वोटिंग है और इसका जो रिजल्ट है,
हम्म। किरण कुलकर्णी है जो additional chief election officer हैं, उन्होंने बताया है कि registration of FIR is underway, यानी कि एफआईआर दर्ज होने की प्रक्रिया जारी है, पुलिस मौके पर पहुंची हुई है, तमाम जानकारी इकट्ठी की जा रही है।
election officer है महाराष्ट्र के, एफआईआर हो भी गई है चिराग जी, एफआईआर हो भी गई है, लेकिन एफआईआर में साफ साफ बताया नहीं जा रहा है ना किसके खिलाफ कौन सी एफआईआर हुई है। जो कैश मिला है वो किसके नाम से एफआईआर हुई है, कि अननोन एफआईआर होगी, कैश मिला है उसका ही एफआईआर हो गई है, समझो आपको कैश मिला उसका एफआईआर हो गया, लेकिन ये नहीं मेंशन है किसके नाम पे हो।
हम्म,
वो बोलेंगे वो इन्वेस्टिगेशन का पार्ट है, इन्वेस्टिगेट करेंगे, जब इन्वेस्टिगेट करके सामने चीज़ें आएंगी तब एफआईआर होंगी। लेकिन चिराग जी, अगर कोई आदमी सामने से कोई बिजनेसमैन या किसी के नाम पे रूम बुक होगा और वो अपना बिजनेस दिखा दिया, मैं आपको बता रहा हूँ, हाँ, और ऐसे केसेस में मोस्टली कुछ होता नहीं है, उसने दिखा दिया कि ये मेरे पैसे थे, मेरा बिजनेस है, मेरा दस लाख रुपए, तो कुछ नहीं होगा, उसको उसको उसका पैसा मिल जाएगा।
हम्म,
हमने तमिलनाडु का एक एग्जाम्पल है, एक एक कपल है, ट्रैवल कर रहा था, सिक्सटी सेवन लैक्स रुपये, सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपीज़ लेके पचास हज़ार अलाउड था, उसने दिखाया कि सर देखो मैंने अपने अकाउंट से पैसे निकाले, ऐसा ऐसा है और मेरा ही पैसे हैं, तो इलेक्शन कमीशन ने उसका पैसा वापस कर दिया था।
हम्म, हम्म,
दस लाख के ऊपर रहेगा तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को जाते हैं, लेकिन देखो अमाउंट भी कितना है, नौ लाख नौ ninety nine thousand five hundred, मतलब वो आसपास का अमाउंट है, दस लाख क्रॉस नहीं कर रहा है, दस लाख क्रॉस कर नहीं कर रहा है तो इनकम टैक्स के पास जाना नहीं, इलेक्शन कमीशन उसकी इन्वेस्टिगेशन करेगी।
ठीक है,
अगर सामने से किसी ने बता दिया मेरा पैसा मेरा बिजनेस है, मेरे बिजनेस से रिलेटेड ये पैसा है, उसका प्रॉपर अगर बिलिंग दिखा दिया तो पैसा भी उसे वापस मिल जाएगा और कुछ वैसा होने वाला नहीं है।
लेकिन सवाल ये उठता है कि जो इतने संगीन आरोप लगे हैं जिसमें वीडियोस हम देख रहे हैं, इन आरोपों में कितनी सत्यता है?
हम्म। हम्म।
ठीक इलेक्शन से पहले ये जो विवाद हुआ है होटल के अंदर, इसको लेकर अब तमाम सवाल खड़े हो गए हैं।
बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि पैसे के साथ एक नेता वहां पर बैठा हुआ नजर आ रहा है। ये जो पैसे हैं ये एक बैग में है और जो विपक्षी पार्टी है वो निकाल रहा है।
लेकिन चिराग जी, चिराग जी, चिराग जी, एक, एक ये भी आपको देखना पड़ेगा, अ, पैसे किसको बट रहे थे? कल इलेक्शन है, अगर पैसे बंटते हैं, अगर लोगों में बांटना है पैसे, लोग, लोगों में पैसे बांटना है, तो एक इतना बड़ा लीडर आके पैसे क्यों बांटेगा? हाँ, ये अपने आप में सवाल है, एक इतना बड़ा लीडर आके पैसे क्यों बांटेगा? हाँ, उससे वो दस लाख रुपए लेके आएगा, वो बांटेगा, वो उसको तो पूरा महाराष्ट्र की जिम्मेदारी है, वो सिर्फ उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक दिन पहले क्यों जाएगा? क्या इसके एकदम बहुत जिगरी दोस्त थे? तो कहीं ना कहीं थोड़ी चीज़ें ना फिशी लग रही हैं, क्योंकि विनोद तावड़े का अच्छा नाम हो रहा था, ऐसा नाम आ रहा था कि विनोद तावड़े यहाँ तक कि चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं, मतलब महाराष्ट्र के चीफ मिनिस्टर तक बन सकते हैं, विनोद तावड़े का रेस में नाम चल रहा था। यहाँ तक कि पार्टी प्रेसिडेंट में भी नाम चल रहा था कि दिल्ली में अगर जब इनकी नड्डा जी की ये ख़त्म हो रही है, जो टेन्योर ख़त्म हो रहा है, तो विनोद तावड़े का नाम चल रहा था, महासचिव के बाद उन्हें बना दिया जाए, राष्ट्रीय महासचिव के बाद उन्हें बना दिया जाएगा प्रेसिडेंट। तो ऐसे अच्छा नाम चल रहा था, उनके गुड टर्म्स थे सेंटर में भी और स्टेट में भी। तो कहीं ना कहीं जब हितेन ठाकुर सामने से आके बोलते कि BJP लीडर ने ही मुझे इन्फॉर्म किया, तो मुझे थोड़ा सा फिशी लग रहा है कि उनकी छवि खराब, क्योंकि स्टार्टिंग में ही अगर आप देखो तो कोई इतना बड़ा लीडर तो इतनी छोटी सी बेवकूफ़ी तो नहीं करेगा कि वो जाके खुद पैसे बांटेगा। हाँ, कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत सारे लोग, बहुत बार हम खबर देखते हैं कि लोग पैसे बांट रहे हैं, तो कौन बांटते हैं? उनके चेले लोग बांटते हैं, गाड़ी से पैसे पकड़ाते हैं।
सही बात है, इस तरह से तो कोई नहीं बांटेगा। क्यों? क्योंकि
हम्म।
सबको पता है, खुद इलेक्शन में लड़ रहे हो और सबको पता है कि ये जो हम अक्सर सुनते हैं अधिकारियों से, जो लोग कहते हैं रिश्वत देते हैं लेते हैं, वो खुद थोड़ी लेते देते हैं, उनके तो चेले चपाटे लेते देते हैं ताकि कल को पकड़े जाएं तो ये ना हो कि भाई डायरेक्ट हम ले रहे थे, नीचे के लोग ले रहे थे।
खुद इलेक्शन थोड़ी ना लड़ रहे उस सीट से। बिल्कुल।
अब वो ठीक है, इंस्ट्रक्शन किसी का भी हो, खैर ये बात तो तब होगी जब ये पता चलेगा कि असल में ऐसा हो रहा था। इसकी जांच जारी है, उम्मीद करते हैं सच्चाई सामने आएगी। ये वीडियो कैसी लगी जरूर बताइएगा।
धन्यवाद दोस्तों।